जय श्री कृष्णा, राधे राधे। आज हम सुनेंगे कार्तिक मास महात्म्य के चौबीसवें अध्याय की कथा। बोलिए श्री विष्णु जी महाराज की जय हो। राजा पृथु नारद जी से कहते हैं, हे नारद जी, आपने श्री तुलसी जी के इतिहास, व्रत और महात्म्य के विषय में कहा। अब आप कृपा कर मुझे यह बताइए कि कार्तिक मास में क्या और भी देवताओं का पूजन होता है? सारी बातें मुझसे विस्तार से कहिए। तब नारद जी बोले, बहुत समय पहले की बात है। सह पर्वत पर करीवर में धर्मदत्त नाम का कोई धर्मज्ञ ब्राह्मण था। एक दिन कार्तिक मास में भगवान विष्णु के समीप जागरण करने के लिए भगवान के मंदिर की ओर चले। उस समय एक प्रहर रात्रि बाकी थी। भगवान के पूजन की सामग्री साथ लिए जाते ब्राह्मण ने मार्ग में देखा कि एक भयंकर राक्षसी चली आ रही है। उसका शरीर नंगा था और मांस से रहित था। उसके बड़े बड़े दांत थे, लपलपाती हुई जीभ थी और लाल नेत्र थे। यह सब देखकर ब्राह्मण तो भय से कांपने लगे, उनका सारा शरीर कांपने लगा। तब उन्होंने साहस करके पूजा की सभी सामग्री और जल से उस राक्षसी के ऊपर प्रहार कर दिया। उन्होंने हरि नाम का स्मरण किया और तुलसी दल मिश्रित जल से उसको मारा। इसीलिए उसका सारा पातक नष्ट हो गया। अब उसे अपने पूर्व जन्म के कर्मों के परिणाम स्वरूप प्राप्त हुई दुर्दशा का स्मरण हो आया। उसने ब्राह्मण को दंडवत प्रणाम किया और कहा, हे ब्राह्मण, मैं पूर्व जन्म के कर्मों के फल से इस दशा को पहुँची हूँ। आप बताइए, मुझे किस प्रकार उत्तम गति प्राप्त होगी? जब धर्मदत्त ने उसे इस तरह से प्रणाम करते हुए देखा तो आश्चर्यचकित होते पूछा कि किस कर्म के फल से तुम इस दशा में पहुँची हो? तुम कहाँ की रहने वाली हो? तुम्हारा नाम क्या है? आचार व्यवहार कैसा है? सारी बातें मुझे बताओ। उस राक्षसी का नाम कलहा था। तब कलहा बोली, हे ब्राह्मण, मेरे पूर्व जन्म की बात है। सौराष्ट्र नगर में भिक्षु नाम के एक ब्राह्मण थे। मैं उनकी पत्नी थी। मेरा नाम कलहा था। मैं बड़े ही क्रूर स्वभाव की स्त्री थी। मैंने वचन से कभी भी अपने पति का भला नहीं किया। कभी उन्हें मीठा भोजन नहीं परोसा। सदा अपने स्वामी को धोखा देती रही। मुझे कलह विशेष प्रिय था। इसीलिए मेरे पति का मन सदा ही मुझसे उद्विग्न रहता था। मुझसे दुखी रहने के कारण उन्होंने दूसरी स्त्री से विवाह करने का निश्चय कर लिया। तब मैंने विष खाकर अपने प्राण त्याग दिए। फिर यमराज के दूत आए और मुझे बांधकर पीटते हुए यमलोक में ले गए। वहाँ यमराज ने मुझे देखकर चित्रगुप्त से पूछा, हे चित्रगुप्त, देखो तो सही इसने कैसे कर्म किए हैं। जैसा इसका कर्म हो, उसी के अनुसार यह शुभ और अशुभ फल प्राप्त करे।
तब चित्रगुप्त ने कहा, इसका किया हुआ कोई भी कर्म शुभ नहीं है। यह स्वयं मिठाइयाँ खाती थी और अपने स्वामी को उसमें से कुछ भी नहीं देती थी। यह सदा ही अपने स्वामी से द्वेष करती थी। इसी कारण यह चमगादड़ी होकर रहे। सदा कलह में इसकी प्रवृत्ति रही है। इसीलिए यह विष्ठा भोजी शुक्री की योनि में रहे। जिस बर्तन में भोजन बनाया जाता है, उसी में सदा अकेली खाया करती थी। उसी के दोष से अपनी ही संतान का भान करने वाली बिल्ली हो। इसने अपने पति को निमित्त बनाकर आत्मघात किया है। इसीलिए यह अत्यंत निंदनीय स्त्री प्रेत के शरीर में भी कुछ काल तक अकेली ही रहे। इसे यमदूतों द्वारा निर्जल प्रदेश में भेज देना चाहिए। वहां दीर्घ काल तक यह प्रेत के शरीर में निवास करे। उसके बाद यह पापिनी शेष तीन योनियों का भी उपभोग करेगी। तब कल्हा ने कहा, हे विप्रवर, मैं वही पापिनी कल्हा हूँ। इस प्रेत के शरीर में आए हुए मुझे पाँच सौ वर्ष बीत चुके हैं। मैं सदैव भूख और प्यास से पीड़ित रहती हूँ। एक बनिए के शरीर में प्रवेश करके मैं इस दक्षिण देश में कृष्णा और वेणी के संगम तक आई हूँ। जो ही संगम तट पर पहुंची, त्यों ही भगवान शिव और विष्णु के पार्षदों ने मुझे बलपूर्वक बनिए के शरीर से दूर भगा दिया। तब से मैं भूख और कष्ट सहन कर रही हूँ और इधर उधर घूम रही हूँ। इतने में ही आपके ऊपर मेरी दृष्टि पड़ गई। आपके हाथ से तुलसी मिश्रित जल का संसर्ग पाकर अब मेरे सभी पाप नष्ट हो गए हैं। अब आप ही कोई उपाय कीजिए और बताइए कि मेरे इस शरीर से और भविष्य में होने वाली भयंकर तीन योनियों से मैं किस प्रकार मुक्त होंगी। कल्हा का यह वचन सुनकर धर्मदत्त उसके पिछले कर्मों और वर्तमान अवस्था को देखकर बहुत दुखी हुए। फिर उन्होंने बहुत ही सोच समझकर कहा, धर्मदत्त जी ने क्या कहा ये हम अगले अध्याय की कथा में सुनेंगे। यहाँ पर चौबीसवें अध्याय की कथा समाप्त होती है। बोलिए श्री विष्णु भगवान की जय हो। अब मैं आपको पथवारी माता की एक बिल्कुल नई कहानी सुनाती हूँ। किसी ने पूछा था कि पथवारी माता कौन होती हैं, पथवारी माता की पूजा कैसे शुरू हुई। तो आज मैं आपको एक कथा के माध्यम से बताती हूँ कि पथवारी माता कौन है और उनकी पूजा कैसे शुरू हुई। बोलिए पथवारी माता की जय हो। एक समय की बात है, भगवान सत्यनारायण और देवी सतसई पूर्णिमा पृथ्वी पर आए। पृथ्वी पर विचरते हुए मानव कल्याण की बातें करने लगे। एक गांव से कुछ दूर जाकर एक निर्जन स्थान पर एक कुआं था और वहां पर एक शिला पर बैठ गए। संसार के कल्याण की बातें करने में इतने तल्लीन हो गए कि उन्हें समय का आभास ही नहीं रहा।
तभी उन्हें पास ही में एक नारी का दुखी और रोने का स्वर सुनाई दिया। वह रोते रोते कह रही थी, हे ईश्वर, मेरी रक्षा करो, मैं बहुत दुखी हूँ, विपदाओं की मारी हूँ, मेरी रक्षा करो। हे ईश्वर, मेरी सहायता करो। इतनी करुण पुकार सुनकर उन दोनों को समय का आभास हुआ। वे सोचने लगे कि हमें यहाँ पर आए बड़ा समय बीत चुका है। तभी वे वहाँ से उठ खड़े हुए। अभी वे उठे ही थे कि जिस शिला पर वे बैठे थे और संसार की कल्याण की बातें कर रहे थे, वह शिला तेजस्वी स्वरूप होकर चमकने लगी। ये देखकर देवी पूर्णिमा ने कहा कि ये पत्थर की शिला पूर्णिमा के दिवस यानी पूर्णिमा के वार के दिन जन कल्याण करने में समर्थ हो गई है। अब ये मनोरथ पूर्ण शिला आज के शुभ वार से जुड़ने के कारण पत्थर वारी कहलाएगी, जो ईश्वर को अर्पित करते हुए ऐसी कोई भी पत्थर की निर्मित शिला बनाएगा और अपने गांव में रखेगा, उसकी पूजा अर्चना करेगा, उसके मन में शुभ प्रेरणा होगी, उसके सभी काम सिद्ध हो जाएंगे, उसे सभी कष्टों से मुक्ति मिलेगी। यह वचन कहकर भगवान सत्यनारायण उस नारी को खोजने चले जिसका करुण पुकार उन्हें सुनाई दी थी। थोड़ी दूर जाने पर उन्हें एक रोती बिलखती स्त्री दिखाई दी। वह बहुत दुखी दिखाई दे रही थी। भगवान सत्यनारायण ने उससे पूछा कि तुम कौन हो और इतनी दुखी अवस्था में यहाँ पर क्यों बैठी हो? तब उसने रोते हुए कहा कि मैं दुखों की मारी हूँ और मैं नहीं जानती मुझे किन कर्मों की सजा मिल रही है, कृपया आप मेरा मार्गदर्शन करें। तब देवी पूर्णिमा ने उसे कहा कि हे बेटी, तुम्हें अपने पहले के जन्मों के कर्मों का फल मिल रहा है। पहले के जन्म में जब भी कोई तुम्हें भगवान की कथा में बुलाने आता तो तुम उसे कह देती कि मेरे पास बहुत काम है, मैं घर के कामों में व्यस्त हूँ और कथा में नहीं जाती। कभी-कभी कह देती कि थोड़ी देर में आती हूँ और टाल देती, कभी कथा में नहीं जाती। अगर कोई भक्त तुम्हें प्रसाद भी दे जाता तो तुम इसे ढकोसला कहकर किसी कुत्ते को डाल देती। तुमने कभी भी कथा का प्रसाद तक ग्रहण नहीं किया। घर आए भिखारी कोई कितना ही मांगे पर उसे जवाब तक नहीं देती थी। वो बेचारा आवाज लगाता रहता और थककर चला जाता, लेकिन तुम घर के कामों में लगी रहती और उसकी उपेक्षा करती। इस तरह अपने पहले के जन्म में तुमने कोई भी पुण्य का काम नहीं किया, इसी कारण इस जन्म में तुम्हें इतना कष्ट मिल रहा है। तब वह अपने कष्ट की मुक्ति का उपाय पूछने लगी। इस पर माता चुप हो गई। तब उसने बार बार प्रार्थना करके अपने कष्टों की मुक्ति का उपाय पूछा। तब माता बोली कि तुम इस स्थान पर जिस पत्थर की शिला के पास बैठी हो, इसी स्थान पर रोज आना, तुमसे जो बन पड़े भोग लगाना और अपने बच्चों में प्रसाद के रूप में बांट देना, तो तुम्हारा पुण्य बढ़ता जाएगा और तुम पर कृपा होगी, तुम्हारे सभी दुख और कलेश दूर हो जाएंगे। इतना कहकर भगवान सत्यनारायण और देवी पूर्णिमा वहां से अंतर्ध्यान हो गई।
उस स्त्री ने देवी के कहे अनुसार वैसा ही किया। अपने घर गई और घर से गुड़ और जल लाकर इस शिल, यहाँ पर रखी शिला पर चढ़ाया और बचे प्रसाद को घर में अपने बच्चों में, पति में और सास ससुर में बांट दिया। वह इसी तरह रोज करने लगी। अपने घर आने वाले भिखारी पर भी उससे जो बन पड़ता वह दान करती, अन्नदान देती। इस तरह करते करते कुछ ही समय में उसके घर में, खेती में खुशहाली आती चली गई। यह सब देखकर पड़ोस की स्त्रियों ने उसे जब शिला पर जल और गुड़ चढ़ाते देखा, दीप जलाते देखा तो वे पूछने लगी, ये कौन से देविया देवी हैं और तुम यहाँ पर रोज पूजा करने क्यों आती हो? तब वह कहने लगी कि ये पथवारी माता है, इनकी पूजा करने से सभी दुख और कष्ट दूर हो जाते हैं और घर में सुख संपत्ति आती है। यह सब जानकर वे स्त्रियां भी पत्थर की शिला पर अपनी शक्ति के अनुसार पूजा करने लगी, प्रसाद बनाकर चढ़ाने लगी, जिसके फलस्वरूप सभी पर पथवारी माता की कृपा हुई। धीरे धीरे जब सभी के रिश्तेदार भी ये सब देखने लगे तो पथवारी देवी की महिमा प्रचारित होने लगी। फिर सब जगह पर पथवारी माता की पूजा होने लगी। देखा देखी दूसरे गांव के लोग भी अपने गांव से पत्थर लाकर पथवारी माता की शिला से छुआकर अपने गांव के चौराहों पर स्थापित करने लगे, ताकि आते जाते सदा ही पथवारी माता के दर्शन होते रहें। जब भी किसी यात्रा पर जाते तो पथवारी माता का आशीर्वाद लेकर जाते, ताकि उनकी यात्रा मंगलमय हो और उन्हें शुभ फल की प्राप्ति हो। हे पथवारी माता, सभी पर अपनी कृपा बनाए रखना, सभी को कष्टों से मुक्ति देना, सभी के घर में सुख संपत्ति देना। बोलिए पथवारी माता की जय हो। अब हम सुनेंगे कार्तिक मास में सुनी जाने वाली चटक बिंदा की कहानी। बोलिए विंदायक जी महाराज की जय हो। एक भाई बहन थे। बहन कार्तिक के महीने में व्रत करती थी, सभी देवताओं का पूजन करती थी, लेकिन उसने कभी भी चटक बिंदा की पूजा नहीं की थी। चटक बिंदा की पूजा के नाम से आसन झाड़कर उठकर बैठ जाती थी। इस पर चटक बिंदा भगवान नाराज हो गए और कहने लगे कि मैं तो इसको दोष लगाऊंगा और पातक लगाऊंगा। अब तो चटक बिंदा महाराज ने एक आदमी का वेश बनाया और रात के समय बहन के कमरे की तरफ आए और उसके बिस्तर के चारों तरफ चक्कर लगाते जाते और पान की पीक थूकते जाते। मिठाई खाकर उसका दोना उसके बिस्तर के पास ही रख जाते। इस तरह से चटक बिंदा महाराज रोज आदमी के वेश में बहन के कमरे में आने लगे। एक दिन भाभी सफाई कर रही थी, तब उसने देखा कि पलंग के पास पान की पीक थूकी पड़ी है और मिठाई के खाली दोने पड़े हैं। भाभी का माथा ठनका। वो तो भागी भागी गई अपने पति के पास और बोली, वैसे तो तुम्हारी बहन बहुत पूजा पाठ वाली बनती है, बहुत संस्कारी बनती है, वैसे रात को उसके पास आदमी आते हैं। भाई को तो ये बात सुनकर बड़ा गुस्सा आया। वह बोला कि मेरी बहन तो बहुत पूजा पाठ वाली है, उसके बारे में ऐसी बातें मत करो। तब भाभी बोली, हाँ हाँ देखी है तुम्हारी बहन, जाकर कमरे में देखो क्या हाल हो रहा है।
तब वह कहने लगा कि मेरी बहन के बारे में कुछ भी उल्टा सीधा मत कहो। मेरी बहन तो पान के पत्तों से भी हल्की है, चाहे तो तुलवा कर देख लो। अब बहन को तुलवाया गया, लेकिन वह इतनी भारी हो गई कि बहुत सारे पान के पत्ते चढ़ा दिए, पर फिर भी वह तुली नहीं। अब तो भाई को भी बड़ा गुस्सा आने लगा। भाई ने रात में क्या किया कि छुपकर कमरे में बैठ गया और देखने लगा। थोड़ी देर में आधी रात में उसने देखा कि एक आदमी आया, बहन के पलंग के चारों तरफ़ चक्कर लगाने लगा। पान खा रखा था, पीक वहीं थूक दी, मिठाई खाई और दोनों वहीं फेंक दिया और जाने लगा। जब वह जाने लगा तो भाई ने उसे पकड़ लिया, बोला, तू कौन है? तो वह बोला कि मैं तो चटक बिंदा हूँ। तब भाई ने पूछा कि तुम यहाँ क्या करने आए हो मेरी बहन के कमरे में? तो वह कहने लगा, तुम्हारी बहन को दोष लगाने आया हूँ। तेरी बहन कार्तिक का व्रत करती है, कार्तिक में पूजा करती है, सभी देवी देवताओं का पूजन करती है, पर मेरा नाम भी नहीं लेती। मेरा नाम ले से तो आसन झाड़कर उठकर बैठ जाती है। तो मैं उसको दोष लगाने आया हूँ, उसको पातक लगाने आया हूँ। अब तो भाई पैरों में गिर गया, हाथ पैर जोड़ने लगा और पूछने लगा कि बताओ, मेरी बहन का ये दोष, ये पाप कैसे दूर होगा? तब चटक बिंदा महाराज बोले कि तुम दोनों बहन भाई तीर्थ करने जाना, एक साथ जाना, तुम्हें एक साथ देखकर लोग तरह तरह की बातें करेंगे। कोई कहेगा भाई बहन है, कोई कहेगा पति पत्नी है, कोई कहेगा भगा कर लाया है। उनको दोष लगता जाएगा और तुम्हारी बहन का दोष उतरता जाएगा। आगे जाओगे तो एक कुआँ मिलेगा, उस कुएँ से तुम्हें कच्चे धागे से पानी खींचना है। बहन खींचेगी तो तुम्हें नहलाएगी, तुम खींचोगे तो बहन को नहलाओगे। अगर सूत नहीं टूटा तो समझ लेना तुम्हारे दोष उतर रहे हैं। आगे जाओगे तो एक गैया मिलेगी, उसको बच्चा होने वाला होगा, बहुत दर्द हो रहा होगा, लेकिन कोई भी उसकी मदद नहीं कर पा रहा होगा। तुम दोनों बहन भाई उसको हाथ लगाना, अगर उसकी बच्चा हो गया तो समझना तुम्हारे दोष उतर रहे हैं। तीर्थ पर जाओगे तो वहां के पट बंद मिलेंगे, पट किसी से भी खुल नहीं रहे होंगे। सभी लोहार बढ़ई सभी कोशिश करके थक जाएंगे, तब तुम दोनों बहन भाई अपने हाथ लगाना। अगर धक्का मारने से पट खुल गए तो सोचना तुम्हारे दोष उतर गए। अब तो दोनों बहन भाई तीर्थ करने चल दिए। चलते चलते लोग तरह तरह की बातें करने लगे। वही कोई कहता पति पत्नी है, कोई कहता भाई बहन है, कोई कहता ये लगता है भगा कर लाया है। इस तरह उनके दोष उतरते रहे, लोगों पर चढ़ते रहे। अब आगे गए, कुआं मिला, दोनों ने कच्चे सूत से पानी खींचा, एक दूसरे को नहलाया। तो बहन कहने लगी, भाई लगता है हमारे पाप नष्ट हो रहे हैं।
थोड़ा आगे चले तो एक गाय तड़प रही थी, कष्ट से व्याकुल हो रही थी। भीड़ जमा थी तो उन्होंने पूछा, क्या हो रहा है? तब सब लोग कहने लगे कि एक गैया तड़प रही है, कोई भी वैद हकीम का नुस्खा काम नहीं हो रहा। तो वे कहने लगे कि लाओ हम देखें। तो सभी लोग हंसने लगे कि इतने सारे वैद हकीम लगे हैं, उनसे तो कुछ हुआ नहीं, ये दोनों बालक कुछ करेंगे। फिर भी दोनों ने गाय के पेट पर हाथ लगाया। जैसे ही हाथ लगाया उसके बछड़ा हो गया, गाय का कष्ट दूर हो गया। तो सभी लोग उनकी प्रशंसा करने लगे। आगे गए तो तीर्थ के पट बंद मिले। सभी लोग खोलने की कोशिश कर रहे थे। खूब बड़े बड़े पहलवान मोटे मोटे पहलवान खड़े थे, धक्का मार रहे थे। लोहार बढ़ई सब हार चुके थे। तब वे दोनों बोले कि लाओ हम कोशिश कर ले। तो फिर सब लोग हंसने लगे। बोले, इतने बड़े बड़े पहलवानों के धक्के से तो खुल नहीं रहा, ये बालक खोलेंगे। फिर भी दोनों गए। दोनों ने हाथ लगाया, जरा सा धक्का मारा तो तीर्थ के किवाड़ खुल गए। तो बहन बोली कि भाई हमारे सभी पाप नष्ट हो गए। हे चटक बिंदा जी महाराज, जैसे बहन भाई के पाप नष्ट करे वैसे ही सबके पापों को नष्ट करना, सबके घर में खुशहाली देना। बोलिए चटक बिंदा महाराज की जय हो। कार्तिक के महीने में सुनी जाने वाली नित नेम की सीता माता की कहानी। राम आए लक्ष्मण आए, देश के पुजारी आए, निता नेम का नेम लाए, आओ राम बैठो राम, माखन मिश्री खाओ राम, दूध बताशा पियो राम, सूत के पलका पोटो राम, शाल दुशाला ओढ़ो राम, राम संवारे सबके काम, खाली घर भंडार भरेंगे, सबका बेड़ा पार करेंगे। श्री राम जय राम जय जय राम, श्री राम जय राम जय जय राम। सीता माता कहानी कहती थी और श्री राम सुनते थे। एक दिन भगवान राम को किसी काम से बाहर जाना पड़ गया तो सीता माता कहने लगी कि भगवान, मेरा तो बारह वर्ष का नितनेम है, मैं अपनी कहानी किसे सुनाऊंगी? तब भगवान बोले, ऐसा करना, कुएं की पाल पर जाकर बैठ जाना, औरतें पानी भरने आएंगी तो तुम्हारी कहानी भी सुन लेंगी। बोली अच्छा। सीता माता कुएं पर जाकर बैठ गई। एक बहू आई, रेशम जरी की साड़ी पहन रखी थी, सोने का घड़ा ले रखा था। तो सीता माता कहने लगी कि बहन, मेरा बारह वर्ष का नितनेम सुन ले। तब बहू बोली कि मैं तेरा बारह वर्ष का नितनेम सुनूंगी तो मुझे देर हो जाएगी, घर जाने पर सास लड़ेगी। उसने कहानी नहीं सुनी। घर आई तो रेशम जरी की साड़ी फट गई, सोने का घड़ा मिट्टी का हो गया। सास कहने लगी कि बहू, किसका दोष सिर ले आई? तब बहू बोली, सासू जी दोष क्या, कुएं पर एक औरत बैठी थी, कह रही थी मेरी कहानी सुन ले, मैंने नहीं सुनी तो ऐसा हो गया। अगले दिन सास वही साड़ी पहन कर गई और वही घड़ा ले गई। सीता माता कुएं पर बैठी पाई, कहने लगी मेरी कहानी सुन ले। तो सास बोली, कहानी एक बार छोड़ चार बार सुनो। तब सीता माता कहानी कहने लगी।
राम आए, लक्ष्मण आए, देश के पुजारी आए, निता नेम का नेम लाए, आओ राम बैठो राम, तपी रसोई जिम्मो राम, माखन मिश्री खाओ राम, दूध पताशा पियो राम, सूत के पलका मुठो राम, शाल दुशाला पुठो राम, शाल दुशाला ओढ़ो राम, जब बोलूं जब राम ही राम, राम संवारे सबके काम, खाली घर भंडार भरेंगे, सबका बेड़ा पार करेंगे। श्री राम जय राम जय जय राम, श्री राम जय राम जय जय राम। तब वह कहने लगी कि बहन कहानी तो बहुत अच्छी है। घर गई तो रेशम जरी की साड़ी हो गई और सोने का घड़ा हो गया। तब बहू पूछने लगी, सासू जी तुम वापस कैसे कर लाई? तब सास ने कहा, बहू तू दोष लगा आई थी और मैं दोष उतार आई हूँ। ऐसी वो कौन थी? वो सीता माता थी, पुराने से नया कर देती है, खाली घर भंडार भर देती है, लक्ष्मी जी का वास कर दे और जो भी मन में इच्छा हो उसे पूरी कर देती है। अच्छा सासू जी, ऐसी कहानी तो मुझे भी सुना दो। ले भाई तू भी सुन ले। अब सास ने कहानी कही, बहू ने सुनी। राम आए लक्ष्मण आए, देश के पुजारी आए, नित नेम का नेम लाए, आओ राम बैठो राम, तपी रसोई जिम्मो राम, माखन मिश्री खाओ राम, दूध पताशा पियो राम, सूत के पलका मुठो राम, शाल दुशाला पुठो राम, शाल दुशाला ओढ़ो राम, जब बोलूं जब राम ही राम, राम सवारे सबके काम, खाली घर भंडार भरेंगे, सबका बेड़ा पार करेंगे। श्री राम जय राम जय जय राम, श्री राम जय राम जय जय राम। बहू ने कहा, सासू जी कहानी तो बहुत अच्छी है। तब सास कहने लगी, बहू अच्छी है तो रोज कह लिया करेंगे। अब सास बहू नाती पूजा पाठ करती, नितनेम की सीता माता की कहानी कहती। एक दिन उनकी पड़ोसन आई, कहने लगी, बहन जरा आंच दे दे। तब वे कहने लगी कि अभी हमने आंच नहीं जलाई। तब वह बोली, तुम चार बजे से उठी हो, क्या कर रही हो? तब वे कहने लगी, हम नहाए धोए पूजा पाठ करते, सीता माता की कहानी कहते। पड़ोसन ने पूछा, इससे क्या होता है? तब वह कहने लगी कि सीता माता की कहानी कहने से अटूट भंडारे भर जाते हैं, सारे कारज सिद्ध हो जाते हैं। तब पड़ोसन कहने लगी कि ऐसी कहानी तो मुझे भी सुना दो। तब सास कहानी कहने लगी, पड़ोसन सुनने लगी। राम आए लक्ष्मण आए, देश के पुजारी आए, नित नेम का नेम लाए, आओ राम बैठो राम, तपी रसोई जिम्मो राम, माखन मिश्री खाओ राम, दूध पताशा पियो राम, सूत के पल का मुठो राम, शाल दुशाला पुठो राम, शाल दुशाला ओढ़ो राम, जब बोलो जब राम ही राम, राम सवारे सबके काम, खाली घर भंडार भरेंगे, सबका बेड़ा पार करेंगे। श्री राम जय राम जय जय राम, श्री राम जय राम जय जय राम। तब पड़ोसन कहने लगी कि बहन कहानी तो बहुत ही अच्छी है।
अब पड़ोसन भी नित नेम की सीता माता की कहानी कहने लगी। सीता माता ने उसके भी भंडारे भर दिए। हे मेरी सीता माता, जैसे उन सब के भंडारे भरे, सबके भरना, लक्ष्मी का वास हो, अन्नपूर्णा का वास हो। बोलो सीता माता की जय जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम। अब आपको सुनाती हूँ आड़ी बाड़ी की छोटी कहानी। सभी कथा कहानी के बाद आड़ी बाड़ी की कहानी सुनते हैं और अगर आड़ी बाड़ी की कहानी ना सुने तो कभी भी किसी कथा कहानी का फल नहीं मिलता। तो सुनते हैं आड़ी बाड़ी की कहानी। आड़ी बाड़ी सोना की बाड़ी, जिमे बैठी कान कुमारी, कान कुमारी कई कई मांगे, छत्तीस करोड़ की देवता मांगे। बाड़ी जिमाए कई कई होवे, अन्न होवे, धन होवे, लाज होवे, लक्ष्मी होवे, बिछड़िया ना मेल होवे, निपुती ने पुत्र होवे। सासू को पुरसन, बहू को जिम्मन, उठ भाई तपसी, जीम भाई लपसी, भाई को थान, भाभी को मान, थाने थारी वार्तों को फल और माने मिले मारे बरत को फल। बोलिए आड़ी बाड़ी की जय हो। कार्तिक मास के शुक्रवार की कहानी। एक सास बहू थी, बेटा काम धंधा करता था, महीने दो महीने में घर आता था। सास शुक्रवार की मूर्ति सिंहासन पर बैठाकर पूजा करती थी। एक दिन सास बहू से कहने लगी कि मैं तीर्थ करने जा रही हूँ, तुम मेरे शुक्र भगवान की पूजा कर लेना। अब सास तो बहू को पूजा की विधि समझाकर चली गई। बहू ने नहा धोकर काम धंधा करके खा पी लिया, शुक्रवार की पूजा नहीं की। शुक्र महाराज को गुस्सा आ गया। तरह तरह की विपत्ति घर में आ गई। बच्चे बीमार हो गए, लड़के का काम छूट गया, बीमारी में सारा पैसा खत्म हो गया। घर में झाड़ पोंछकर शुक्र महाराज की मूर्ति को भी कूड़े में डाल आई। अब तो लड़का भी बीमार हो गया। सास तीर्थ यात्रा से वापस आई तो घर को देखकर बड़ा दुख हुआ। रात को सपने में शुक्र महाराज आए और बोले कि तेरी बहू ने मेरी पूजा नहीं की, मेरा बड़ा अपमान किया, इसीलिए सारा धन नष्ट हो गया है। सुबह उठकर देखा तो शुक्र महाराज की मूर्ति भी नहीं थी। बहू से बोली, बहू मेरी शुक्रवार की मूर्ति कहाँ गई? बहू बोली, मुझे नहीं पता। सास घर बुहार कर कूड़ा फेंकने गई तो वहां देखा शुक्रवार की मूर्ति पड़ी थी। वहां से मूर्ति उठा लाई, नहलाकर बड़े प्रेम से पूजा की, आरती की, विनती की। सास बहू दोनों शुक्रवार के व्रत करने लगी। लड़के का काम फिर से लग गया, बीमारी ठीक हो गई। बेटा बोला, हमारी बुद्धि खराब हो गई थी, कूड़े में शुक्रवार की मूर्ति फेंक आई। सास बोली, हे शुक्रवार महाराज, जैसे बेटा बहू से रूठे हो किसी से भी मत रूठना, जैसे सास को पर अपनी कृपा की ऐसे ही सब पर करना। कहते सुनते हुंकारा भरते पर बोलिए शुक्र भगवान की जय हो। तुलसी माता की आरती।
तुलसी महारानी नमो नमो, तुलसी महारानी नमो नमो, हरि की पटरानी नमो नमो, तुलसी महारानी नमो नमो। धन तुलसी पूरण तप कीनो, शालिग्राम बनी पटरानी नमो नमो, तुलसी महारानी नमो नमो। जाके पत्र मंजरी कोमल, श्रीपति कमल चरण लपटानी नमो नमो, तुलसी महारानी नमो नमो, तुलसी महारानी नमो नमो, हरि की पटरानी नमो नमो। कौन से महीने में बोई रानी तुलसा, कौन से महीने में हुई हरियाली नमो नमो, तुलसी महारानी नमो नमो। कौन से महीने में हुई तेरी पूजा, कौन से महीने में हुई पटरानी नमो नमो, तुलसी महारानी नमो नमो। आषाढ़ मास में बोई रानी तुलसा, सावन मास में हुई हरियाली नमो नमो, तुलसी महारानी नमो नमो। कार्तिक मास में हुई तेरी पूजा, मंगसिर मास में हुई पटरानी नमो नमो, तुलसी महारानी नमो नमो। धूप दीप नैवेद्य आरती, पुष्पन की वर्षा बरसानी नमो नमो, तुलसी महारानी नमो नमो। छप्पन भोग छतीसो व्यंजन, बिन तुलसी हरि एक न मानी नमो नमो, तुलसी महारानी नमो नमो। जो कोई तुलसा जी को सवेरे गाए, श्री कृष्ण के दर्शन पाए नमो नमो, तुलसी महारानी नमो नमो। जो कोई तुलसी जी को दोपहर को गाए, खीर खांड के भोग लगाए नमो नमो, तुलसी महारानी नमो नमो। जो कोई तुलसी माँ को शाम को गाए, श्री कृष्ण जी की आरती उतारे नमो नमो, तुलसी महारानी नमो नमो।
जो कोई तुलसी जी को रात में गाए, श्री कृष्ण जी के चरण दबाए। नमो नमो तुलसी महारानी नमो नमो। सभी सखी मैया तेरो यश गावे, भक्ति दान दीजो महारानी। नमो नमो तुलसी महारानी नमो नमो। हरि की पटरानी नमो नमो। तुलसी महारानी नमो नमो। बोलिए तुलसी माता की जय हो, विष्णु भगवान की जय हो, लक्ष्मी माता की जय हो।